हमें मेंजर गलसी क्लासेज मेंजर कळसी क्लासेज के यूटीव चैनल पे आपका किरागत है और कि में आपर जानते हैं तो हमस्योंना नहींने जाना इतना आसान नहीं है और बनाधर क्लासेफ़से में बच्चों से पुरी scratch से कर वादे हैं और हम उसमें पूरी तरह से help करते हैं बच्चों, अगर कोई doubt आ रहा है तो वो उनको clear करें, इसलिए हम doubt counter arrange करते हैं, तो आईए हम कुछ teacher से और बच्चों से जानते हैं कि doubt counter से उनको फाइदा क्या हो रहा है और क्या वो कुछ सीख पा रहे हैं, सबसे पहले मैं बता दूँ doubt counter किसलिए आरेंज़ कि एक जाता है कि माल लीजे किसी बच्चे को क्लास में कोई दिक्कत आ रही है या फिर कोई खुद से हो वो question सॉल्व कर रहा है उसको कोई भी इशु आ रहा है जैसा कि मैं देख रहा हूँ कि आप यहां बच्चों को पढ़ा रहे हैं कुछ टीच कर रहे हैं तो सर क्या है यह क्या चल लाइ सरा इस इंदी बिजुरा के पढ़ लेते हैं बहुत अच्छी अप्रोच है इस वेसली बच्छों के लिए तो इसे क्या फाइदा हो रहा है कि ब बच्ची से बहुत को सीख रहे हैं जो भी डाउट्स क्लास में क्लियर नहीं हो पाते हैं उनकी डाउट्स यहां क्लियर हो जाते हैं और बहुत अच्छे से क्लियर हो जाते हैं तो मैं किसी एक बच्चे से जान लेता हूँ कि उनको क्या फाइदा हो रहा है इसे वो को सीख आपको सब्सक्राइब कर दो किसी भी सब्सक्राइब के बारे में आपको अगर कोई डाउट आ रहे हैं तो आपको दिकत तो नहीं होती है जैसा कि आपने देखा कि यहां पर में डाउट काउंटर यहां पर चल रहा है बच्चों को टीच करने के लिए अगर उनको कोई बीश्यू आता है तो जो मेजर सब्जेक्ट होते हैं मैट्स, इंग्लिस यहां जो भी सब्जेक्ट आदर फिजिक्स, इमस्टी जो भी सब्जे मैं जानने क् Oh yes जानना कुँ ऑप सब्दे दे रहें जुए पालो बच्चों को डाउट क्लियर करности का उनका तो कंसेट कुलियर होई रहा है मना इसे प्रका प्रकाशों को दाउडबने से उनकाGANसेट क्लीयर हुई रहा है pesso ऊंके इस सि ने चाहिद जिससे कि उनकी जो accuracy है और स्कोर है दोनों के इन हो रही है और साथ में उनका confidence level भी बढ़ रहा है जैसा कि सर ने बताया कि बच्चों का confidence level भी बढ़ रहा है और उनके जो doubts से जादा जादा clear हो रहे है उनके जो questions को solve करने की जो speed है वो भी बढ़ रही है आईए बहुत ही short में एक बच्चे से हम जान लेते हैं यहाँ पर जो doubt अपना clear कर रहे है जो भी उनको doubts face हुए है अपने घर पर question को solve करने में या class में तो आईए जानते हैं एक बच्चे से कि क्या उनको इससे फायदा हो रहा है doubt counter से जी बताईए सब पहले बहुत है कि जो matter हमें क्लास में पढ़ाया जाता है पढ़ाने के बाद अगर हम पूरी ध्यान तरीके से पढ़ते हैं तो अगर थोड़ा भी doubt थोड़ा भी अगर कोई रहता है कोई भी mistake तो यहाँ पर आने के बाद हम clear cut हो जाता है कि अब उसमें कोई संसे नहीं रह जाता है कि मनलब कि क्या करना है क्या नहीं करना है और doubt counter सबसे बेसिक सबसे बहतर बात यह है कि अगर कोई भी question लेके हमें हाते हैं तो वहाँ पर इस तरीके से इतने normal तरीके से बता दिया जाता है कि अगर फिर उसको अगर एक बार पढ़ लिए तो अगर थोड़ा कुछ देर के लिए एक दू महने बाद भूल वे जाए तो अगर दोबारा देख लेते हैं तो यह रही रह जाता है कि फिर फिर संसे पाइदा हो एक पर क्लियर हो जाता है तो अगर घर पर कोई कोशन सॉल्व कर रहे था तो आप डारेक्ट पूछ सकते हैं अगर क्लास में अगर कोई कॉंसेट आपका क्लियर नहीं हुआ वो भी आप पूछ सकते हैं तो डाउट काउंटर हम इसलिए वेसिकली प्रोवाइड करें जिसे बच्चों को कहीं भी कोई दिक्कत ना है अपने प्रिपरेशन में या कोशन को सॉल्व करने में